नमस्कार दोस्तों, आजकल टेक्नोलोजी बहुत आगे जारी है, आगे तो जारी है लेकिन कौन से डायर्क्षिन में जारी है किसे को घंटा पता नहीं, मेरा नाम है प्रैश, आप देख रहे हैं अंगरी गुरुजी, चले ही शुरू करते हैं अरे वो आस्थमा का पाइक कौन लेके गया बे जब स्मार्टफोन 10-12 साल पहले बाजार में आये थे, तब मैं मानता हूँ कि वो स्मार्टफोन थे, स्क्रिन टच, मल्टि फंक्शन, बिगर डिस्पले स्मार्टफोन, और आजकल की फोन कंपनी, अरे, ऐसा लगता है इनके सा स्क्रिन की साइज बढ़ाना, वो कुरकुरे के पकेट में 10 ग्राम हवा भर कर 20% एक्स्टा लिक कर हम कैसे खुश हो कर खरीज लेते थे, लगता ही है स्मार्टफोन वाले आजकल चिप्स और कुरकुरे का फार्मिले उच करने लगे, मुझे बताओ, अगर तुम शादी के मेरे हेडफोन को कहा कुसेडू, अगर तुमारे पिछवारे से छेद ही गायब कर दिया जाए, तो टट्टी कहा से करो के बताओ मुझे, और कोई वायरलेस छेद भी काम नहीं आएगा उस टाइम, वो बेचारे फ्रेंट कैमरे ने तुमारा क्या भी गाड़ा था, पहले ज आगेगा, एलियन की ओलाद लोगोगे, और तो और फोन को भी पतला करते जा रहे हैं लोग, थोड़े दिनों में इतना पतला फोन आएगा मार्केट में, तु मुझे से रसवी में कांदा चील सफ होगे मालूम, इसी को तो बोलते है स्मार्टफोन मल्टी फंक्शन टेक्न जब फोन में से गायब करने के लिए इनके पास कोई भी चीज बची नहीं, तो इन लोगों ने फालतु में चीजों को आड करना शुरू कर दिया, वो पहले फोन में पिछे एक क्यामेरा था, जो अच्छी खासी फोटो खीच लेता था, फिर दूसरा क्यामेरा लगा दिया सोचा, ठीक है, चलो, अकेला बोर हो गाए होगा, तो दूसरे का साथ मिलेगा, फिर आया तीसरा, फिर प्र चोथा, फिर आया फ्रेंट में डियल क्यामेरा, नहीं, तुमें काम क्यू नहीं करते, पूरे फोन में क्या दो, नहीं, इतना क्या जूम करना है, तुम लोगो को मैं बोल रहा हूँ नासा के साइंटिस को सालो लगे होरीजोन टेलिस्कोप से ब्लाक होल डुणने में अगर शाओमी से कॉंटेक्ट करते हैं तो फोन में 10-12 क्यामेरा लगा के ब्लाक होल के अंदर के युनिवर्स के किसी प्लानेट पर टटी करते बेटे हुए एलियन का एजडी फोटो निकालके देते हो एक सेकेंड में नहीं पहले के फोन क्या बेटर परफॉमंस नहीं देते थे जो फास्ट प्रोसेस के नाम पर राम पर राम बढ़ाते जा रहे हो वेसे दिन बर पबजी खेलना है तुम लोगों को तो 16GB राम का क्या घ फिर वो नया snap, snapdragon processor आया मार्केट में वो डिनेरस का बचा हुआ dragon भी डाल दो उसे क्यों छोड़ दिया टीवी तो नहीं टूटा मेरा हाथ दो दिन सूजा हुआ था आज कल के पतले पतले जिरो फिगर टीवी देखोगे तो उसके सामने किसी ने पाध भी मार दिया तो क्रैक आ जाएगा मैंने सुना अब मार्केट में ट्रांसपरेंट टीवी भी आ चुके यार तुम लोगों को टीवी पे पिक्चर यह देखना है तो ट्रांसपरेंट टीवी में देखे ऐसा कौन सा और गयजमाएगा बता वह गज़ाने के लिए एक ही जगा बची थी तीवी के पीछे अब ट्रांसपरेंट टीवी के पिछे झुपा दिया और घर वाले जब नागिन देखेंगे तो नागीन के सर पे कॉंड़म अच्छा लगेगा क्या बताओ ए जी ओ जी वो नागीन ने टोपी क्यों पेनी है अब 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 धूब लग रहे हो गे उसको सब ट्रांसपरन चाहिए तुमको ट्रांसपरन टीवी ट्रांसपरन फोन ट्रांसपरन नुनु भी लागा लो सुसु बहार निकलते हुए दिखेगा हे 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 वो देख मेरा सुसु कल मैंने यूटूब पे देखा वो एपल ने नया मैक प्रो लॉंच किया है जिसके मॉनिटर का सिर्फ स्टैंड असी हजार रुपए का है मैं एपल के सीयो से एक बात पूछना चाहता हूँ ऐसा कौन सा मेंगा करा माल फूखते हो बताओ मेरे को अरे यहां 80000 में दो नए कंप्योटर खरीच सकता हूँ मैं वो स्टैंड स्क्रिन को सहारा देने के लिए या हमें बे सहारा करने के लिए पता नहीं मैंने यह भी सुनाए कि आने वाले जमाने में फोन तुम्हारे हाथ में कान में या आख में फिट कर दिये जाएंगे नहीं इतना क्या आल सी हो गए तुम लोग एक हाथ में फोन नहीं पकड़ पाओगे अगर फोन को आख में फिट करोगे तो सिमकार कहां पिछवाडे में डालोगे और नेटवर्क टावर के लिए क्या नुन्नु खड़ा करवाओ के 24 गंटे साला गला बेढ़ गया मैं आजकल के नमुले बाहर गुमने जाते तो नेचर को अपनी आखों से नहीं फोन की आखों से देखते जिसके वज़े से आजकल के छोटे-छोटे बच्चे हैरीपटर बन नहीं अगर कल तुमको कोई रिक्षा कुचल के चली जाए और मैं अगर तुमारा वीडियो खिचके यमराज को वाट्साप कर दू तो अच्छा लगेगा अगर कोई पिताजी लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको एक निवेदान है कि अगर आपका बच्चा नया फोन खरीदने के लिए 25,000 रुपए मांगे क्यों क्योंकि वो फोन सिर्फ बैजल ले से तो उसकी गान पे लात मार के घर से बाहर निकल दो उसको एक सेलफोन हमारे लिए होता है हम सेलफोन के लिए नहीं होते सुबह उठकर फोन का नोटिफिकेशन चेक करनी की इतनी बुरी आदत लग चुकी है हमको कि किसी दिन अगर कोई नोटिफिकेशन ना दिखे तो डिप्रेशन में चले जाते है पुरा दिन आज इंसान इंसान से उतना बात नहीं करता जितना एक फोन और कैमेरा से करता है कट सर कैमेरा का बैटरी लो हो गया अबे आउटरों तो देने दे नई सर बैटरी खतम सालेभ भोपाडी के दुकानदार ने सस्थी बैटरी पकडवा दी फोन किदरे मेरा हाँ तो सतक रही है, साउधान रही है सर सर क्राइम पिटरल नहीं चल रहा है हाँ तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ठोको और वीडियो को अपने फैमिली और दोस्तों के वाटसाप ग्रूप पे शेर कर दो नहीं हो तो सस्क्राइब ठोको मैं आपको फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में किसी नई टोपिक के साथ तब तक के लिए आलवीदा